ओम शांति। आप सभी का इस प्रेम के विरासत और Legacy of Love में हार्दिक स्वागत है। वैसे तो दुनिया फरवरी के महीने को प्यार का महीना कहती है, लेकिन कहते हैं कि सच्चा प्यार ईश्वर की तरह होता है, जिसके बारे में बातें तो सभी करते हैं, लेकिन महसूस कुछ ही लोगों ने किया होता है। आज हमारे बीच उस ईश्वरीय प्यार, उस स्नेह के अनुभव कराने और महसूस कराने हमें हमारे साथ हैं Didi Sudesh Germany से। ये इस Legacy of Love का सेकंड वेबिनार है और मैं वापस आप सबका स्वागत करता हूँ। कितनी खूबसूरत सी बात है कि ये साल की शुरुआत हुई ये खूबसूरत से लम्हों के साथ, जहाँ पे रोज़ हम हमारे वरिष्ठ दादी और दादाओं को सुनते हैं और रोज़ हमें ऐसा लगता है कि हम उस समय में पहुँच गए हैं जब जब वो लोग हमें वो कहानियाँ सुनाते हैं, वो अनुभव सुनाते हैं। तो ये प्रोजेक्ट के पीछे काफ़ी एक लंबी टीम है जो रोज़ मेहनत करती है कि आप तक ये यज्ञ के वो लम्हे पहुँचा सके जिससे आपको कभी भी ये ना लगे कि आप बहुत दूर हैं। समय प्रमाण ये बहुत ही एक खूबसूरत मौका है हम सभी के लिए कि कुछ समय रोज़ शाम के छः बजे इंडियन टाइम अपना समय निकाल कर इस पंद्रह मिनट रोज़ इस प्रोजेक्ट का एक अनोखा वीडियो देखें और उन लम्हों में हमारे यज्ञ के वरिष्ठ भाई बहनें और दादा दादियों के कहानियाँ सुन के कभी भी दूर ना रहें। तो मेरी आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर कोई ऐसा ब्राह्मण है जिसको अभी तक इसके बारे में ना पता हो तो प्लीज़ आप उनके साथ ये शेयर करें और आप सभी इस यूट्यूब की नीचे वाली लिंक को लाइक कर दीजिए और फॉलो भी कीजिए। वैसे तो पर्सनली इस प्रोजेक्ट से मुझे भी बहुत लाभ हुआ है और कई अलग-अलग व्यक्तियों को लाभ हुआ है और कई ब्राह्मणों ने ऐसी भी बातें कही है कि वो लोग इतने साल से इस यज्ञ के साथ जुड़े हैं, लेकिन उन्होंने ये सब कई कई कहानियाँ आज तक नहीं सुनी है। तो है ना ये कितनी खूबसूरत सी बात। तो चलिए आज भी हम कुछ अनोखे लम्हों में खो जाते हैं हमारी Didi Sudesh जी के साथ।
Didi Sudesh इस यज्ञ से 1957 से जुड़े हैं और आज उनको 62 इयर्स हो गए हैं। वो केवल सिर्फ 16 साल की वर्ष के थे जब वो आए थे इस यज्ञ में। दीदी बताते हैं कि वो जयपुर म्यूज़ियम की सेवा के निमित्त के लिए आए थे। वैसे तो दीदी बहुत ही लविंग एंड केयरिंग नेचर के हैं, लेकिन अगर आप मुझसे मेरा पर्सनल अनुभव पूछेंगे तो जब जब मैं दीदी से मिला हूँ, मुझे उनसे एक माँ का ममता का जैसा अनुभव होता है। और मैं आज यही अपेक्षा रखता हूँ कि हम सब आज वो प्यार का अनुभव करेंगे उनसे, उनके ये अनुभव के लम्हों से। तो दीदी, मेरा पहला सवाल आपसे आज ये है कि दीदी, वैसे तो आपके कई अनुभव हैं और हमने आपकी कई क्लासें सुने हैं, लेकिन आज हम आपसे वो बातें सुनना चाहते हैं जो आपके दिल के एकदम करीब है। वो कुछ बातें जो आज भी आपके चेहरे पे वो मुस्कुराहट लेके आते हैं, वो वैसे कुछ लम्हे जो आज भी आप याद करके बस खो जाते हैं। तो दीदी, कुछ उस यज्ञ की हमें वो लम्हों में लेके चलिए आज।
ओम शांति। प्रेम की वरासत, Legacy of Love. कुछ चीज़ें वर्षे में प्राप्त होती हैं, कुछ चीज़ें सौगात रूप में मिलती हैं, कुछ चीज़ें पालना से मिलती हैं, कुछ वरदान रूप में मिलती हैं। क्या सुनाऊं, कितना सुनाऊं? अगर मैं अपने दिल की डब्बी खोलूं तो वो दरिया है, यानी इतना अधिक प्रभु प्रेम का अनुभव डायरेक्ट ब्रह्मा बाबा से, मम्मा से, दादियों से मिला है क्योंकि विरासत, वर्षा, वरदान उसकी अपनी विशेषता है। आदि पिता ब्रह्मा ने अपना तन, मन, धन, संबंध, परिवार सब ईश्वर अर्थ समर्पण किया और वो क्षमा पर जैसे ही ज्योत जगी, ज्योति स्वरूप परमात्मा प्रकट हुए। न दिखाई देने वाले, परंतु प्यार ऐसी वस्तु है, ऐसी शक्ति है जो जरूर इन आँखों से देखने की चीज नहीं, अनुभव करने का शक्ति है। तो जैसे ही महफिल में शमा जल उठी, तो जैसे गीत है, महफिल में जल उठी शमा परवानों के लिए, प्रीत बनी है दुनिया में मर जाने के लिए। तो ब्रह्मा बाबा ने तो अपना जीवन तन मन धन समर्पण किया, नष्ट मोहा हुए, और उसके रिटर्न में ऑटोमेटिक ये फिलॉसफी है परमात्मा के साथ अकाउंट, जो परमात्मा ने उनके हृदय में जो वो प्रेम भरा हुआ था, परमात्म प्रेम, परमात्म शक्ति, क्योंकि परमात्मा की शक्ति भी तो कोई के थ्रू शक्ति परमात्मा की परम धाम से मिलती है, पर प्यार परमात्मा ने साकार में आकर के दिया। और जब ये क्षमा क्षमा प्रज्वलित हो गई तो जगदम्बा माँ सरस्वती ने भी लगन की अगन के आधार से और दादियों ने भी लगन की अगन में जैसे परवाना फिदा होता है, कोई और अग्नि नहीं है ये, ये तो लगन की अगन है, प्रेम की अगन है, जिसमें स्वयं को समर्पण किया। और वो प्रेम कहाँ से मिला हुआ प्रेम? वो जो बीज रूप परमात्मा प्यार के सागर हैं, रचयिता हैं, और उनके द्वारा भागीरथ जिसके द्वारा परमात्मा ने ये प्रेम की बरसात की, उसमें वो आत्मा ने, जिन आत्माओं ने, दादियों ने, भाइयों ने, दादाओं ने वो परमात्म प्यार की पालना ली, अथवा अपने को भी यज्ञ में समर्पण किया, स्वाहा किया, तो उसकी सुगंध, उसके वाइब्रेशंस, जैसे यज्ञ में हवन करते हैं, ये भी यज्ञ है, ईश्वरीय ज्ञान यज्ञ, अविनाशी रुद्र ज्ञान यज्ञ। तो यज्ञ की जो अगन थी, उस अग्नि में जैसे घी डालते हैं, सामग्री डालते हैं, तो उसकी सुगंध वातावरण में फैलती है। तो वो उस वातावरण में फैली हुई सुगंध चारों तरफ फैलती रही, न केवल भारत में, भारत में तो हर कोने में जहाँ पर भी आप जाएंगे, जिन्होंने ये सुगंध का अनुभव किया वो सुगंध फैला रहे हैं, जिन्होंने समर्पण करके अनुभव किया देश तथा विदेश में, वो रूहानी सुगंध आज भी हमको ऐसे ही महसूस होती है कि वो अनादि प्यार, अविनाशी प्यार, निस्वार्थ प्यार हमको जैसे गंगा की सागर की लहर में लहरते जाओ तो लहर ऐसी है जो कुछ ठंडक को पकड़ना नहीं पड़ता, सुगंधों को पकड़ना नहीं पड़ता है, पर सुगंध छू जाती है। ठंडक को कोई ऐसे लेने की जरूरत नहीं है, पर ठंडक आपे ही अपनी शीतलता का अनुभव कराती है। तो मैं एक एक दादी का यदि वर्णन करूं तो इतनी सुंदर भागवत है। बाबा से तो हमारा मिलन अनोखा मिलन था, वो तो मैग्नेट जैसे सुई को खींचता है ऐसे ही खींचा। और हमारा भी यही अनुभव कि चैतन्य ज्योति जब साकार तन में अपने प्रकाश को, अपने अनुभव को प्रैक्टिकल में हमको ऐसे महसूस हुआ, दौड़ करके उनके पास उस समय नहीं गए, परंतु वह यहाँ बैठे ही, जहाँ मैं सामने बैठी थी, जब बाबा को देख रही हूँ तो बाबा की लाइट ही लाइट, जैसे कि एक मैग, एक बहुत सुंदर जेंटल प्रकाश है और आनंद आ रहा है उसको देखने में, पर विश्वास नहीं हो रहा है, पिंच कर रही हूँ कि बराबर मैं ठीक देख रही हूँ, जाग रही हूँ। बंद करती हूँ तो आंखें तो जैसे कि चंद्रमा की शीतलता मेरे को छू रही है अथवा मेरे आसपास है। परंतु मैं आज दादियों के द्वारा जो मैंने अनुभव किया, जो देखा, जो पाया, बीज कितना, जितना पावरफुल बीज है तो बीज तो गुप्त रहता है, परंतु उनका फल प्रत्यक्ष होता है। और टेस्ट भी जो है वो वास्तव में बीज की क्वालिटी, बीज की वैल्यू जब फल चखते हैं अथवा फल का रस पीते हैं तो बीज को वो फल प्रसिद्ध करता है। तो जब दादियों को और दादाओं को देखते हैं तो ये दिल से गीत निकलता है, जिसकी रचना इतनी सुंदर, वो कितना सुंदर होगा। तो सत्यम शिवम सुंदरम की रचना में से मैं जब शुरू के अनुभव, दादी जी, दीदी मनमोहिनी जी और ऑलराउंडर दादी जी और गुलजार दादी जी, ये त्रिमूर्ति दादी मेरी निमित्त बनी पालना के लिए, पढ़ाई के लिए, प्रेरणा के लिए। तो दीदी मनमोहिनी जी का प्यार, दीदी जी मनमोहिनी तो जैसे विजडम की एक कुंजी थी, उनके पास शक्ति, योग की शक्ति बिल्कुल जैसे कि दृष्टि में उस समय तो अव्यक्त बाबा की बात नहीं, साकार बाबा। तो दादी दीदी जी को देखते ऐसे ही लगता था बाबा हमारे सामने खड़ा है। दीदी जी की दृष्टि में भी आकर्षण, जैसे बाबा की दृष्टि में शक्ति भरी हुई थी, परंतु प्यार भी अनोखा था, जिससे उन्होंने बहुत प्यार से प्रेरणाएँ दी, क्या प्यार से पालना की, ईश्वरीय मर्यादाएँ भी सिखाई, और मर्यादा के साथ साथ हम आत्माएँ कैसे ज्ञान के आधार से दूसरी आत्माओं की सेवा कर सकें, उसके लिए उत्साह उमंग बढ़ाया। दीदी जी, क्योंकि दिल्ली में मैं रहती थी और दीदी जी ने ही मेरी पालना की, जन्म बाबा से हुआ, पालना दी, समर्पण मम्मा ने करवाया और पालना दादी जी, दीदी जी ने की।
तो शुरू शुरू में दीदी जी के प्रोग्राम दिल्ली में बहुत होते थे। तो एक बारी दीदी ने, और दीदी जाती भी थी, एक दो बारी ऐसा हुआ, कहा सुदेश मैं नहीं जा सकती हूँ, तुम जाओ, क्योंकि दीदी के घुटनों में थोड़ा दर्द होता था। तो कहा कि आप जाओ। मैंने कहा दीदी वो तो आपका इंतज़ार कर रहे हैं और आपका प्रोग्राम, आपकी क्लास, और कहा मैं कैसे इतने, मैं क्या क्लास कराऊंगी। तो कहा तेरी आत्मा में मेरी आत्मा बैठ जाएगी और बाबा को जो मुझसे बुलवाना होगा ना वो तेरे से बुलवा लेगा। इसलिए बोलने वाला तो वो ही है, सिखाने सुनाने वाला तो वो ही है। तो ऐसा जैसे कि वो एक विश्वास और उसमें भावना और स्नेह भर करके जो दीदी जी ने हमको भेजा, ऐसे ही बहुत सारे और भी मिसाल हैं। परिस्थिति को देखते हुए परखने की शक्ति दीदी में बहुत थी। किसी एक कन्या ने 21 साल की उम्र की कन्या ने शरीर छोड़ा था और उस सेंटर पर, ये गुड़गांव की बात है, 58 की बात होगी, तो वहाँ पर एक इशू दादी दीदी थी, उन्होंने शरीर छोड़ा था। तो दीदी ने उनके स्टूडेंट्स की भावना को समझा और समझा कि उनके दिल से किसी भी प्रकार की ये जो थोड़ा भी फीलिंग है कि हमारी टीचर, तो उनको बाबा से फिर आपसे ऐसा मिले। एज तो छोटी, मेरी तो उनसे भी छोटी एज थी, तो वो उसी स्नेह को, स्नेह की लहर उनकी चलती रहे ताकि प्रभु के साथ उनका प्यार जुटा रहे। तो जैसी परिस्थिति, जैसा समय, उस हिसाब से दादी जी, दीदी जी सेवा का कार्य करवाती थी और किसी न किसी को निमित्त बनाते थे। ऐसे दादी ऑलराउंडर जी, सादगी की मूर्ति, त्याग की तपस्या की मूर्ति, बिल्कुल सिंपल। गुलजार दादी जी की मदर थी वो, ऑलराउंडर दादी रजौरी गार्डन में ही रहती थी। तो उन्होंने उस समय पार्ट था इकोनॉमी का, परंतु इकोनॉमी में रॉयल्टी क्या होती है, इकोनॉमी से एक के नाम से प्यार क्या होता है, और कमी की महसूसता नहीं होती, प्रभु का भंडार क्या होता है, हृदय से दी हुई छोटी वस्तु भी उपहार कितना बड़ा होता है। उन्होंने ये हमको प्रैक्टिकल में सिखाया। दो मिसाल देती हूँ उसमें से। कब कोई फल आता था तो केला आया या फल आया बा, बाबा के घर में बाबा को भोग लगाया। ठीक, हम सब बैठे हैं। तो दादी जी अल्ट्रोनेट दादी कहती थी, लाल, वो हमेशा लाल लाल करके बोलती थी, जैसे रतन बोलते ऐसे लाल, ये एप्पल सेवा करेगा। तो पहले तो मैं उनकी भाषा नहीं समझी, एक एप्पल सेवा करेगा, एप्पल क्या बोल देगा, क्या सेवा करेगा। पहले तो बोलने को ही सेवा कहते थे, हम तो मुरली सुनाने को सेवा कहते थे, कोर्स कराने को सेवा कहते थे। लाल, ये एप्पल सेवा करेगा, कैसे सेवा करेगा? तो दादी जी उस एक एप्पल को जो बाबा को भोग लगाया हुआ है, उसमें जो भी कोई आता था, इतने प्यार से एक छोटा सा टुकड़ा इतने प्यार से खिलाती थी, जो ऐसे वो जैसे वो एप्पल नहीं खिला रही हैं, परंतु उसको ही एप्पल of eye of God देख रही हैं, इतने प्यार से उनको दृष्टि देते हुए। और वो प्यार जो है उसकी वैल्यू थी। इतना ही फिर पर्सनल इकोनॉमी में कैसे चलना है। ऑफ कोर्स आपस में तो जो बाबा के घर में है सबने मिलकर खाना है, पर्सनल इकोनॉमी में कैसे चलना है। अब जब घर में रहते हैं तो लापरवाही से रहते हैं, थोड़ी सुस्ती भी आलस भी होता है, छोटी सी बात भी उस समय तो आलस नहीं लगता है, परंतु पीछे ऑब्जर्व करते हैं अपने आप को। तो हमारी पेस्ट खत्म हो गई, तो हम दादी जी के पास गए, क्योंकि उस समय सेंटर पर रहते हैं, सब चीज़ सेंटर से लेनी है। दादी मेरी पेस्ट खत्म हो गई है। अच्छा लाल ले आओ पेस्ट। मैंने कहा दादी जी वो ख़त्म हो गई है। हाँ कहा जो वो ख़त्म हुई है ना फेंक दी तुमने? मैंने कहा नहीं फेंकी नहीं है, पर ख़त्म हो गई तो फिर कल चाहिए होगी ना, कल के लिए नहीं है। कहा अच्छा ले आओ, फिर भी ले आओ। मैं पेस्ट लेकर के आई, टूथपेस्ट मतलब टूथपेस्ट मैं लेकर के आई। दादी ने कहा एक बेलन भी ले आओ। मैं हैरान थी, मन में सोचा पेस्ट का बेलन से क्या कनेक्शन है। कहा लाल बेलन लेके आओ। बेलन में लेकर के आई तो टेबल पर रख के जैसे रोटी बेलते हैं ऐसे उसको बेला तो उसकी तो इतनी सारी पेस्ट निकल आई। कहा लाल ये ख़त्म करो ना, ये ख़त्म करो फिर दूसरी पेस्ट लेंगे। तो तब उस समय तो नहीं समझ, उस समय तो समझा, देखो कितनी दादी में यानी बाबा के यज्ञ का कितनी संभाल करती है, एक एक छोटी छोटी चीज़ भी कितनी वैल्यूबल है। पर बाद में मैंने रियलाइज़ किया कि इसमें भी सूक्ष्म क्या था, दादी ने निकाला और हम तो थोड़ा लास्ट में बची हुई है तो समझेंगे छोड़ दो ना फेंक दो, तो उसको केयरलेस भी कहेंगे, थोड़ा सा आलस भी कहेंगे कि थोड़ा दबाना पड़ेगा। तो मेहनत मेहनत नहीं थी, प्यार था, स्नेह से जो कार्य करते थे।
दादी जी खुद बैठती थी, जैसे एक वॉचमैन पहरा देते हुए जो भी कोई आता जाता था, बड़े प्यार से उनका सत्कार करना और प्यार से उनको टोली खिला करके भेजना। तो इस प्रकार से इकोनॉमी में भी जनरोसिटी कैसे होती है और इकोनॉमी में भी एक के नाम से सहज भाव से त्याग और तपस्या कैसे होती है। बहुत सारी बातें तो दादी जी की तो बहुत। इसी प्रकार से मधुबन में कमाल तो मधुबन भंडार की है, तो प्यार का सागर बाबा, तो बाबा से तो बहुत कुछ पाया, दादियों से भी। तो दादियों का आपस में स्नेह, एक दो के प्रति कितनी रिस्पेक्ट से, रजौरी में भी मैं ऐसे ही देखती थी। ऑलराउंडर दादी जी दीदी जी की संभाल करती थी, इतने प्यार से, इतनी इतने रिस्पेक्ट से भोजन खिलाना। दीदी की कभी तबीयत ठीक नहीं होती थी तो चाहे दादी ऑलराउंडर को कितना भी काम हो, परंतु हर बात की केयर करना। तो एक दो के लिए इतना केयर, इतना रिस्पेक्ट। और स्टडी में भी दीदी जी जितना अपनी स्टडी में होशियार थी, दादी ऑलराउंडर भी, दादी रुक्मणी भी। तो क्या है कि हमने ये देखा कि रिस्पॉन्सिबिलिटी होते हुए भी godly student life is the best. वो उत्साह उमंग जहाँ भी रहे वहाँ देखा। मधुबन में फिर बाबा के होते भी तो अटेंशन तो बाबा के होते तो बाबा में ही रहता था। मामा के साथ थे तो मामा पर रहता था, मामा दिल्ली में आती थी या जहाँ भी मामा जाती थी। परंतु बाबा के अव्यक्त होने के बाद फिर दादियों का जो संगठन देखा, एकता के तार में बंधे हुए वो हीरे, उन्होंने कैसे हमारा जीवन हीरे तुल्य बनाया। एक एक दादी की विशेषता अनुपम विशेषता है, अनोखी बात है। दादी दीदी जी को बाबा ने, मम्मा का जब का शरीर छूटा तो उसके बाद दीदी जी को बाबा ने यज्ञ संभालने की जिम्मेवारी दी। तो दीदी जी ने बिल्कुल जो सिस्टम बाबा ने बनाया, जो मम्मा ने बनाया, जैसे यज्ञ चल रहा था, जिस सिस्टम से नियम मर्यादाएँ सवेरे से लेके शाम तक डिसिप्लिन भी रहे, वातावरण भी पावरफुल रहे, यज्ञ की संभाल भी रहे, आने जाने वालों को स्नेह और सम्मान भी दिया जाए।
बिल्कुल बाबा दीदी जी ने मम्मा की ड्यूटी ऐसी बजाई जैसे कि पहले भी कंट्रोलर थी यज्ञ में और यहाँ करके प्रैक्टिकल में उसमें स्नेह भर के, परमात्म प्यार भर करके एकता का पाठ पढ़ाया, जो दादी और दीदी दीदी हमेशा कहती थी, दादी और दीदी दो शरीर हैं, एक आत्मा है। अभी ज्ञान से विश्लेषण करें तो हर एक की आत्मा तो अलग अलग है ना, पर दीदी और दादी ये मंत्र था, दीदी और दादी दो शरीर हैं, एक आत्मा है। और वो बिल्कुल महसूस क्या अनुभव होता था। एक आत्मा का मतलब संकल्प भी एक, विचार एक जैसे, विचारों का मिलान, क्योंकि मन एक है, यानी एक दो ने एक ने कही दूसरे ने मानी, एक ने राय दी दूसरे ने स्वीकार की, एक ने कोई आइडिया दिया उसकी दूसरे ने वैल्यू को बढ़ाया, और उस मिलन से, उस स्नेह से और सम्मान से, रिस्पेक्ट से वो बाबा का कार्य मिलकर के कैसे करना है। तो दीदी और दादी की एक की एकता, यदि कोई संस्था का हेड चला जाता है तो उस समय पोजीशन की बात, अथॉरिटी की बात से वो दो शाखाएँ बन जाती हैं। और यहाँ दीदी और दादी ने बाबा और मम्मा दोनों में से एक का, यानी दो शरीर एक आत्मा में चार का पार्ट इकट्ठा प्ले किया। जैसे विष्णु का स्वरूप कंबाइंड है, ऐसे बाबा मामा का प्रैक्टिकल में पालना दादी जी ने और दीदी जी ने दी। दादी जी की विशेषता, दादी जी की तो क्या प्यार की सौगात वरासत देकर गए, वो कहाँ से चली? बाबा से चली। तो आप देखेंगे कोई इनहेरिटेंस होती है तो एक पीढ़ी दो पीढ़ी तक चलेगी, सौगात होती है थोड़े समय तक उसकी खुशी होती है, यूज करते हैं, समाप्त हो जाती है। वरदान और वरासत पीढ़ी दर पीढ़ी चलती है। तो वो जो बाबा द्वारा सिखाई हुई रॉयल्टी, और वो स्पिरिचुअल अथॉरिटी जो दीदी में थी वो दादी जी में, और जो एक जेनरोसिटी, प्यार से पालना करना, तो जैसे रॉयल घराने की पीढ़ी दर पीढ़ी, भले वो राजा ना भी रहें, सिर पर ताज नहीं है तो भी राजा कहलाते हैं, परंतु वो शब्द राजा है। मनुष्य आत्माओं पर ताज नहीं है, बेचारे मोहताज हो गए हैं, या सिर पर है तो ताज सिर्फ कांटों का ही ताज है, परंतु परमात्मा ने जो ताजपोशी दी वो तो अपने जो संस्कार हैं, विरासत में वो रॉयल्टी पीढ़ी दर पीढ़ी चलती है। जैसे लौकिक में सरनेम पीढ़ी दर पीढ़ी चलता है, परंतु ये विरासत जो प्रभु प्रेम की, जो ज्ञान की, जो सद्भावना की, जेनरोसिटी की, अथा जैसे बाबा ने चलते फिरते, उठते बैठते ये महसूस कराया कि एक अब हम ऑर्डिनरी स्थान पर नहीं है, हम भविष्य के प्रिंस प्रिंसेस बनने वाले हैं। वो नशा भी था, निश्चय भी था, हमको भी वही निशाना दिया। तो दादी जी में वो रॉयल्टी, चलते फिरते उठते बैठते जैसे प्रिंसेस है, जैसे महारानी है, फूलों के बगीचे में जैसे रानी है, परंतु न्यारी और प्यारी है, खुशी देने वाली है, खुशबू देने वाली है। और विशेषता दादी जी की, जैसा नाम कुमार का, तो दादी जी के आने से पहले बाबा के समय और दीदी जी के समय दीदी जी ने माताओं की बहुत प्यार से पालना की। परिवार वालों के एक संगठन में ऐसे उनकी जड़ें मजबूत की। बाबा ने पवित्रता की शक्ति परिवार में कैसे भराई जाए वो बताई, भरी। तो ऐसे ही पहले परिवार के परिवार में ऑफ कोर्स उनके बच्चे भी साथ में आए, परंतु दाद जैसे बाबा ने बच्चों की पालना की, युवकों की भी पालना की, फिर दादी जी ने युवा की शक्ति कैसे यूज होनी चाहिए, यह हमने अनोखा देखा कि भाइयों के साथ कितना स्नेह, उनके प्रति कितने उनके ऐसे स्वप्न प्रैक्टिकल में ये बाबा के जो भविष्य की नींव है, नई दुनिया के को चलाने वाले हैं। तो जैसे बाबा ने फॉलोअर्स तैयार नहीं किए, जो ईश्वरीय नियम को पालन करे तो उनको जैसे बाबा ने शिव शक्ति पांडव सेना को लीडर बनाया तो ऐसे दादी जी ने भी भाइयों को इतना सुंदर रीति से पालना दी तो सब कुमारों को ये होता था, कुमारा, कुमारों की दादी कुमार का, कुमारों की, परंतु कुमारियाँ भी कम नहीं। कुमारियों के लिए भी दादी को उतना ही प्यार, माताओं के लिए भी उतना ही प्यार। इसी प्रकार से हर एक आत्मा को देखेंगे रत्नमणि दादी जी अब भी, यानी ट्रेनिंग ऐसी देनी है जो इतने उनके जीवन को मजबूत कर दे, जो समर्पण हो जाए। तो मेरा कहने का भाव यह है कि मैं अगर एक एक दादी का वर्णन करूँ तो ये तो ऐसी ज्ञान की धारा है जो एक एक का नाम लूँ तो फिर तो बहुत सारी, कितनी दादियों ने वो लगन की अगन में कुछ कोई क्या सहन किया उसका तो वर्णन ही नहीं, उस सहन में कितना आनंद था। दादी गंगा जी की तो कहानी अद्भुत है, ऑलराउंडर दादी की भी वो क्या शक्ति थी उनमें। ये परमात्मा के मिला हुआ प्यार जो था, वो प्यार एक विरासत में चलता रहा, चलता रहा, पास ऑन होता गया। फैक्ट्री में माल बना, बाबा ने कहा, वो मिशन होती है ना, जैसे बाबा कहते हैं मिशन भी है और मशीन भी है, ये मनुष्य देवता बनने की फैक्ट्री है। अच्छा, फैक्ट्री में माल बनता है, मालिक मकान जो मालिक होता है वो तो अपने फैक्ट्री में रहता है या अपने घर में रहता है, उसकी कुशलता ने काम किया, परंतु जो उसमें माल बनता है वो जब माल का आनंद हम लेते हैं अथवा माल की विशेषता को अनुभव करते हैं तो कमाल तो माल की होती है। बनाने वाले ने बनाया, पर कमाल है जो माल जो है वो परफेक्ट है। तो मैं ऐसे ही देखती हूँ कि यह प्यार की विरासत, ये प्रभु का ऐसा कमाल करने वाली विरासत है। भक्ति मार्ग में तो भगत भक्तों को प्रेम से प्रसाद मिलता है, हमको तो परमात्मा ने पैकेट इतना बड़ा दिया और वो पैकेट पास ऑन होता ही आ रहा है, वन आफ्टर अनदर। किसी भी दादी को देखो, किसी भी दादा को देखो, कोई कम नहीं। क्यों कि एक ही मशीन में घड़े हुए, सांचा एक ही है, डिजाइन अलग-अलग है। ऐसा ही है, मुझे ऐसा ही महसूस होता है जैसे चॉकलेट खाओ ना तो मीठा भी कौन सा साइड मीठा है। चॉकलेट खाओ तो चॉ-, बच्चा चॉकलेट खाता है, लेफ्ट से खाए, राइट से खाए, ऊपर से खाए, नीचे से खाए, बीच से तोड़ के खाए, उसका स्वाद तो उसका ही है।
फिर उसमें और नट्स मिल जाते हैं, फिर उसमें और थोड़ा और दूसरा रूप उसका ले लेता है, तो आनंद ही आनंद रहता है। तो प्रभु प्रेम की विरासत जो दादियों से मिली है, एक एक का त्याग, एक एक की तपस्या, एक एक की रमणीकता। मनोहर दादी जी की रमणीकता की भी कमाल थी। हँसी हँसी में बाबा की कहानियां भी सुना देवे और हँसी हँसी में शिक्षा भी ऐसी दे देवे जो दर्पण मिल जावे। चंद्रमणि दादी जी शक्ति स्वरूप, यानी जिसको बाबा शेरनी बोलते थे, पंजाब की शेरनी, निर्भयता की शक्ति और सत्यता की शक्ति, त्याग और तपस्या की शक्ति। परंतु हर चीज में अथॉरिटी भी थी, प्रेम भी था। तो ऐसे बैलेंस रखने वाले देवी और देवताएं, जितना नियम मर्यादा पर चलने वाले उतने स्नेह भी देने वाले। चाहे मैं विश्वरतन दादा को याद कर रही हूँ, आनंद किशोर दादा को भी याद कर रही हूँ, चंद्रास दादा को भी याद कर रही हूँ और जगदीश भाई और रमेश भाई को भी याद कर रही हूँ। हर एक की विशेषता, यानी सिर्फ वो नहीं जो पहले गए हैं, अब भी जो जाने वाले पूर्वज। लच्छू दादी को देखे, इसलिए मैं कह रही हूँ, मैं नाम तो जितने लूँ, जितने एक एक हैं, हर एक माला का मणका है। तो जितनी भी जिस मणके को छुओ वो मणका तो जड़ मणका है, और ये तो मन को सुख देने वाला, मन को आनंदित करने वाला निस्वार्थ प्रेम, निष्पक्ष प्रेम, लगातार धारा बहती रही और जिसने जितना उसमें स्नान कर लिया वो खत्म नहीं हुआ, इनफैक्ट वो अंदर चला गया। इसीलिए हर एक दादी की महिमा करूं तो कितना करूं, समा लेने की बात है, प्रेम को तो समा लेना ही ठीक है।
जी दीदी, आपकी प्रेम की धारा सुन के हम भी वहीं पहुंच गए, आपकी वो हर छोटे छोटे लम्हों में, चाहे वो दीदी के साथ हो, चाहे वो दादियों के साथ हो, और आपने नाम सहित हर एक को ऐसे याद किया तो जैसे कि बस बोले ना कि वो प्रेम की धारा बहती ही जा रही थी और बहुत अच्छा लग रहा था सुन के ही। दीदी, ये सब तो पुरानी यादें से आप आगे आते जा रहे हैं और आप भरे हुए हैं, लेकिन अभी अभी का जो समय है वो एक अलग ही समय चल रहा है। पिछले एक वर्ष से पूरी दुनिया में अलग अलग सिचुएशन आ रही हैं और अलग अलग चैलेंजेस आ रहे हैं दीदी। और आपको मालूम है कि पिछले एक वर्ष से मुझे तो पिछले एक वर्ष से मधुबन गए हुए हो गए हैं। और इस बार का जनवरी मास भी, स्मृति दिवस भी मधुबन को देख के लग रहा था कि कुछ ना कुछ जादू हो जाए और हम उधर पहुँच जाएँ। तो दीदी मेरा आपसे ये सवाल है, मेरा ये सवाल है आपसे कि क्या जो अभी का समय है, क्या ये हमारा अंतिम समय चल रहा है, या जैसे कहते हैं ना महाभारत में, वो अंतिम युद्ध की लड़ाई चल रही है, फाइनल बैटल, और युद्ध किसके साथ है हमारा? तो इसके बारे में आप थोड़ा अपने अनुभव बताएँ प्लीज़।
वास्तव में देखा जाए तो ये ये वर्ष एक बेशक चैलेंज है। परिस्थितियाँ ऐसी हैं, सिचुएशंस ऐसी हैं जिनको हम आपत्ति काल कह सकते हैं। प्राकृतिक आपदाएँ नहीं हैं, परंतु जीवन में मनुष्य आत्माओं को कठिनाई बहुत है। परंतु ये एक जैसे विनाश काल वरदान है in disguise, blessing in disguise, कल्याणकारी है। तो ड्रामा में हर सीन कल्याणकारी है। ये वर्ष बहुत कल्याणकारी रहा है और मैं तो जिस रीति से मैं देखती हूँ कि हम हम भी बाबा के बच्चे और ड्रामा भी बाबा का मददगार। तो ड्रामा में ये कोरोना ने परमात्मा की आज्ञा को मनुष्य आत्माओं को कैसे, जो भगवान आत्माओं को शुद्ध बनाना चाहते हैं, स्वच्छ बनाना चाहते हैं, त्याग की भावना सिखाना चाहते हैं, वो शब्दों से नहीं सिखाया, परंतु कोरोना ने सब पर करुणा की है। क्यों? ये एक प्रकार से सब देखने में तो कहर है, परंतु वास्तव में मेहर है। क्यों? कि मनुष्य आत्माएँ ऐसे स्थान, ऐसे समय पर हम पहुँच चुके जब विकारों का अति फोर्स, जहाँ ना स्वच्छता, ना मर्यादा, ना कोई किसी प्रकार का एक दो के प्रति नजदीकी का स्नेह, स्वार्थ जबरदस्त और अहंकार तो अन अति चरण सीमा पर, चाहे धन का अहंकार, चाहे पोजीशन का अहंकार, चाहे विद्या का अहंकार, चाहे क्रिएटिविटी का।
तो हर एक आत्मा में अभी परमात्मा को जैसे हठ योग हठ योग ड्रामा में एक तैयार तैयार हुई थी धरती। हठ योग के नाम से जब लोग खोजते थे तो राजयोग मिला उनको। हठ योग ने ग्राउंड बनाई राजयोग की। फिर ये वेगान भाई खान पीन शुद्ध होना चाहिए, मांस मदरी नहीं, मछली नहीं खाना चाहिए। तो मनुष्य आत्माएँ वेगान के नाम से वेजिटेरियन बन गए। अभी जो अंदर की जो इच्छाएँ हैं, जो संस्कार हैं, वो कहने से तो परिवर्तन नहीं होते। क्योंकि वो कहेंगे, वो तो कहेंगे ये तो बड़ा मुश्किल है, त्याग बड़ा मुश्किल है, ये हो नहीं सकता। ऐसे कैसे हो सकता है कि हम प्रवृत्ति में रहते पवित्र रहे? ऐसे कैसे हो सकता है कि हम यहाँ सामने चीज़ पड़ी है मार्केट में गए हैं, देखा तो खाए नहीं, बढ़िया चीज़ है तो क्यों नहीं खाए? तो जो इंद्रियों का आकर्षण, आँखों ने कुछ देखा, हाथ ने उठाया और खाया, मुँह चलता ही रहा जैसे जानवरों का चलता है। स्वच्छता नहीं, कुछ भी कर रहे हैं, न स्वच्छता है न डिसिप्लिन है, और जो है उसका अहम भाव बहुत है। अभी ये शिक्षा से पर परिवर्तन आने की बात नहीं, शिक्षा से जो परिवर्तन होता है उनका तो संस्कार परिवर्तन होते हैं, वो तो स्वच्छता भी उनमें होती है। परमात्म शिक्षा पहले स्वच्छ बनाती है, फिर शुद्ध बनाती है, फिर पवित्र बनाती है, फिर पावन बनाती है। तो जो ईश्वरीय ज्ञान योग की शिक्षा लेकर के अपने जीवन को पवित्र बना के घर वापस जाना है जिनको, तो वो तो चारों चीजें साथ में संस्कार रूप में लेके जाएँगे। परमात्मा ने स्वच्छता पहले सिखाई है, मन बुद्धि को कैसे व्यर्थ चिंतन से, पर चिंतन से, दोष दर्शन से, नफरत से, वैराग से, घृणा से, ये जो भर गया अंदर मन, उससे हम स्वच्छ कैसे बने, वो सफाई कराई परमात्मा ने आत्मिक स्थिति में स्थित करा के। तो आत्मा की स्थिति में जितना जितना मन मन भाव में परमात्मा के साथ हमारा मन जुटता चला गया, मन स्वच्छ होता गया, और जितना जितना परमात्मा की प्रेम में मन लग गया, लगन में योग जुटा, योग शक्ति मिली, आत्मा जो है वो शुद्ध बने बनने लगी। समझ में आया ज्ञान और योग समझ में आया तो भावना शुद्ध हो गई, खाली मन नहीं स्वच्छ नहीं हुआ।
उस प्रेम में प्रभु प्रेम के बीज ने शुभ भावना और शुभ कामना हमारे हृदय में प्रकट की, जो हम आत्माओं को वो सुख देवें, शांति देवें। पहले मन में व्यर्थ चिंतन चला करके मनुष्य आत्माएँ एक दो को कांटे चुभाती थी। किसी के पैर में कांटा लग जावे, कोई निकाले तो चलने में सहज होगा, पर दिल में कांटा लग जावे तो दुख बहुत होता है। तो अभी पहले अज्ञानतावश किसी का अपमान, किसी के को अभिमानवश कांटे चुभाते थे। भगवान ने कांटे से फूल बना दिया, हृदय में फूल खिला दिए। ये था शुद्ध भावना, यानी कल्याण की भावना में दिव्यता, बुद्धि दिव्य हो गई। तो दिव्यता से सत्यता का पता चला, पवित्र जीवन जीना शुरू किया। विकारों के कांटे खत्म हुए, विकारों की अग्नि में, ईर्ष्या की जलने में, अग्नि में जलना समाप्त हुए, लगन की अगन में शुद्ध बनाने लगे। और पावन परमात्मा पतित से पावन बनाते हैं, पूजनीय मूर्त बनाते हैं, सर्वगुण संपन्न बनाते हैं। तो परमात्मा ने कहने का भाव यह है कि हम शुद्ध भी बनते हैं, पवित्र बनते, स्वच्छ बनते हैं, पवित्र बनते हैं, शुद्ध बनते हैं और पावन होके जाते हैं घर। विनाश के समय की तैयारी है ये। परंतु ये जो आत्माओं को घर जाना है, अभी अभी विनाश नहीं हो रहा है, अभी सफाई हो रही है, छांट छूट हो रही है, क्योंकि धरती को बिल्कुल तो खत खाली होना नहीं है, परंतु आत्माओं को घर स्वच्छ बना के ले जाना है। तो डिसिप्लिन बाय फोर्स, परिस्थिति ने डिसिप्लिन बनाया, हमारे को स्वस्थिति ने डिसिप्लिन सिखाया। वहाँ परिस्थिति ने भाई हर जगह जाता है, जब भी जाते हैं हाथ धो के जाना है, तो अपने पर करुणा करो, आप उसको जर्म को नहीं ले लो, वायरस को नहीं अपने पास लो। खान पान की शुद्धि रखो, मीठा बोलो, कम बोलो, धीरे बोलो, मुख से नहीं कहना पड़े तो मास्क लगा लो। ये नियम कोई बाहर के, घर में कार पड़ी है, बंगला बहुत अच्छा है, कार कितनी भी बढ़िया हो, अहंकार नहीं रहा क्योंकि कार तो यूज ही नहीं हो रही है, बेकार है। पहले साथ में रहने का टाइम नहीं था, एक दो को सहयोग देने का टाइम नहीं था। अभी चांस मिला है कर्मों को सेटल करने का भी और सहयोग देने का भी। तो ये परिस्थिति ने परिवर्तन लाने के लिए तैयारी कराई, क्योंकि बंधनों से मुक्त होकर जाना है। कोई और कोई धर्मराज नहीं है, सत्यता ही स्वधर्म में टिकने की तरीका है, ताकि वो आत्माएँ भी तैयार हो जावें। परमात्मा हमको धर्म की शक्ति दे करके स्वधर्म में टिका करके तैयार कर रहे हैं और वो आत्माएँ परिस्थिति तैयार करा रही है।
परंतु ये तो पता ही है कि समय नज़दीक है बहुत, और इस समय हर एक की ये जो युद्ध है, वो जो बाबा ने फाइनल तीन शब्द दिए हैं, जाने से पहले सौगात दी है, परमात्मा की ब्रह्मा द्वारा विरासत यही है, बाबा ने साकार में जो विरासत दी, निराकारी, निर्विकारी और निरअहंकारी। अब आप देखेंगे कि जितना जितना हम आत्माएं आत्मिक स्वरूप में स्थित होती जाती हैं और गुणवान बनती चली जाती हैं, तो गुण से विकार को जीता जाता है। पहले गुण से विकार से अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं, फिर गुण शक्ति बन जाती है तो विकार को जीता जाता है। तो निराकारी बनने की हमको बाबा अभ्यास करा रहे हैं, और विकारों से अभी लड़ाई करके जीतने की बात नहीं है। अभी तो जैसे लाइट जगती है, अंधेरा खत्म हो जाता है, खुशबू आती फैलती है, बदबू खत्म हो जाती है। तो जितना जितना ज्ञानवान, गुणवान, शक्ति संपन्न बनते जाते हैं, उतना उतना विकार खत्म होते हैं, निर्विकारी बनते हैं। पर वो गुण जो काम में लाए उसका अहंकार न हो। तो बाबा ने जैसे सेवा की, अनेकों का कल्याण किया, अनेकों का जीवन बनाया, पर मैं रूहानी सेवाधारी हूँ, निरंकारी स्थिति से गई। तो जब ये समय हम हम सब बच्चे इसी चीज़ को ध्यान रखें, तो युद्ध कोई और चीज़ से नहीं है, फाइनल विकार अहंकार है। फाइनल युद्ध अहंकार का ही युद्ध है। काम विकार तो बड़ा मोटा है, काम विकार के लिए दो चाहिए जीतने के लिए। संन्यासी ने चले गए, उसको कोई वास्तव में जीत नहीं कहेंगे, कायरता कहेंगे। घर में रहते पवित्र बने। तो दो की दो पर डिपेंडेंट है। क्रोध है, उससे थोड़ा कमजोर है, उससे थोड़ा एक्चुअली बड़ा है। पत्थर मार के किसी को या दूर से भी चोट कर लगा दो, क्रोध उससे थोड़ा सूक्ष्म है। फिर मोह, मोह व्यक्तियों से है, जिंदा से भी है तो मुर्दे से भी है, मर गया तो भी मोह है। अच्छा, तो युद्ध समय आता है, छोड़ भूल जाता है व्यक्ति। चौथा है लोभ। लोभ तो वस्तु से जिसमें जान नहीं है उसमें मोह है, लोभ। पैसा जान नहीं है, मकान जान नहीं है, <laughs> काट को का, कार मोटर बंगला उसमें तो जान नहीं है। जान वाले बेजान में अपनी जान डाल के बैठे।
तो लोभ जो है कंगाल बना देता है, रॉयल्टी खत्म कर देता है। तो बाबा हमारे में रॉयल्टी भर रहा है तो पाँच विकारों की फिलोसफी बता रही हूँ। फाइनल लड़ाई फाइनल लड़ाई ये अहंकार की है। और अहंकार जो है वो तो रिज़ल्ट है बॉडी कॉन्शियस का, तो बीज तो सोल कॉन्शियस ही है। फिर से निराकारी बनना है तो फाइनल युद्ध जब हम अहंकार को जीत लेते हैं तो विजय होती है। इसीलिए उस युद्ध पर ही हम मैदान में खड़े हैं और परमपिता परमात्मा निराकार हम बच्चों को फिर से अपनी स्मृति दिला के, शक्ति दे करके, ज्ञान की लाइट दे करके अंधकार को मिटा रहे हैं। पांडव सेना परमात्मा को साथी बनाती है तो विजयी बनती है और फाइनल विजय परमात्मा हमारा साथी है, मार्शल है, डायरेक्टर है, सेनापति है, हम पांडव हैं। इस स्मृति से इस युद्ध को जीतते हैं। प्रकृति पर भी जीत और अपने आप पर भी जीत। इसीलिए आत्मा के संस्कारों को, को परिवर्तन करना कंप्लीटली निरहंकारी, निर्विकारी, निराकारी इस स्थिति में स्थित होना, यही विजय है।
जी दीदी, आ, जैसे आपने कहा और कि आखिरी लड़ाई अहंकार से है और बाबा ने भी वही तीन शब्द जो आपने बोले और अहंकार पे ही हमें जैसे जीतना है उसी के ऊपर बस अभी प्रयत्न चल रहा है। और मेरा भी पर्सनल यही अनुभव है कि इसी के ऊपर जीत पानी है। और दीदी वैसे तो आपके साथ और भी बहुत सारी बातें दिल करता है बात करते रहें और सुनते रहें आपसे, आपके अनुभव, लेकिन समय प्रमाण मैं दीदी जाने से पहले एक आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ कि दीदी आपने इस यज्ञ में बचपन से रहे हैं और उसके बाद अभी तक आप हमें अपने अनुभव और अपना ज्ञान सिखा रहे हैं, लेकिन अब हम सब अगली पीढ़ी के लिए इस यज्ञ को कैसे आगे बढ़ाएँ और कैसे ये प्रेम की विरासत को हम आगे की पीढ़ी को पहुंचाएँ, तो क्या हमारा रोल है आगे चल के? तो आप कुछ शब्दों में इसको बयान करें प्लीज़।
जिस समय जब ये याद रहता है, हमारा कुल कौन सा है, हमारे जीवन का लक्ष्य क्या है, हमारे जैसे कुल की मर्यादा के संस्कार होते हैं, पेरेंट्स के संस्कार लाइफ में होते हैं, एजुकेशन के संस्कार बनते हैं, संग से हमारे अंदर वो शक्ति यानी रंग लगता है उसका। तो जो परमात्मा ने हमारे में, हम बच्चों में ये नशा चढ़ाया है, क्या निश्चय भी है, हम ईश्वरीय कुल के हैं, हम ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मण हैं, हम राजयोग सीख करके श्री लक्ष्मी श्री नारायण बन रहे हैं। तो निश्चय और नशा अपने में भी रखना है, और जो मिली हुई वस्तु है, खजाना है, वो हम दूसरी आत्माओं को, अभी परिस्थितियाँ तो ऐसी आएंगी और भी अभी कठ-, कठिन होंगी, तो जिसमें हम कोई ऐसे जैसे पहले पर्सनल बैठ के जैसे दादियों ने बहुत प्यार से समय दिया, भा-, भाइयों ने जगदीश भाई जी को देखे या और भाइयों को देखे तो बहुत टेंशन से यज्ञ सेवा करके कार्य यज्ञ को संभाला, या रमेश भाई जी ने किस प्रकार से यज्ञ की रक्षा कर करके प्रैक्टिकल में कार्य को किस प्रकार सुरक्षित रखना है, कारोबार को ठीक रखना है। विश्वरत्न भाई ने बाबा का सहयोग दिया को प्रैक्टिकल में उस समय जिस प्रकार का सहयोग चाहिए था। अभी वो स्थूल रूप था। अभी समय जैसे जैसे नाजुक होता जाता है तो ज़रूरी नहीं है कि तन से देनी होगी सेवा या कोई समय दे करके देना होगा या भोजन ब्रह्मा भोजन खिला करके करने का होगा। अभी तो आना जाने का भी परिस्थिति नहीं है। अभी तो भोजन भी ब्रह्मा भोजन भी देते हैं। तो 18 जनवरी हुई हुई हम तो हर पर हर समय पैक करके दिए है, नहीं तो बड़े घर में बड़े प्यार से पिला के लाते हैं, राइट। तो वो पहले वाला रूप नहीं रहेगा, अभी रूप बदली हुआ। तो जैसे हमारा समय चेंज हुआ, परिस्थिति चेंज हुई, हमको स्वस्थिति को और ऊंचा उठाते हुए, पहले यहाँ कारपोरियल रूप में हमारा एक दो से संबंध था, रिश्ता था, कर्मों का व्यापार था, कर्मों का व्यवहार था, श्रेष्ठ कर्मों का बहुत सुंदर साधन था कमाई करने का। अभी सूक्ष्म का समय आ गया है। इसी वतन में सूक्ष्म वतन बनना है पहले। क्यों कि ब्राह्मण से फरिश्ता और फरिश्ता से देवता, शूद्र जीवन का भविष्य ब्राह्मण है, हमारा पास्ट जन्म से भविष्य ब्राह्मण बना। ब्राह्मण से हमारा भविष्य फरिश्ता है और फरिश्ते का भविष्य देवता है। तो अभी हम जो लेवल पर जो बाबा हमसे सेवा चाहते हैं, वो वास्तव में तीनों चीजों में हारमोनी, हमारे मन वचन कर्म में, संस्कार विचार व्यवहार में, तो जैसे हृदय की शुद्धि के हिसाब से हमारे विचार अभी इतने शुभ भावना वाले हों, हमारा स्वचिंतन और शुभ चिंतन इतना पवित्र हो, न्यारा डिटैचमेंट हो, बिना किसी वरी के, बिना किसी टेंशन के, बिना किसी प्रेशर के, बिना फियर के, तो उससे नेचुरली हमारे श्वास में, हमारे व्यवहार में जिनके भी हम संपर्क में आएँगे, तो ऑटोमेटिकली हमारा जो संबंध है वो सूक्ष्म जुटता चला जाएगा। संकल्प की शुद्धि को और बढ़ाएँ, बुद्धि योग में एकाग्रता, बुद्धि को भी समर्पण करेगी, यही तो फाइनल फाइनल युद्ध है ना। जीवन समर्पण हुआ पर बुद्धि का समर्पण, तो बुद्धि योग पारस बनती गई तो लोहे को सोना बनाते चले जाएँगे, लोहे पत्थर को पारस बनाते चले जाएँगे, कौड़ी को हीरा बनाते चले जाएँगे। तो अभी जो है रिमोट सेवा, फरिश्तों की सेवा ना बंधन वाली है ना बोझ वाली है, और फास्ट भी है। तो किसी भी प्रकार के बंधन में अपने आप को हम ना बांधें, निर्बंधन रहें, निष्पक्ष रहें, निस्वार्थ रहें। क्योंकि जब अहंकार होता है तो स्वार्थ भी होता है। सेवा भी करते हैं तो कभी-कभी नेगेटिव फोर्स आई तो फोर्स से काम कर होता है, और प्यार में फोर्स नहीं यूज होता। प्यार ऐसी पालना है जिसमें बिना कहे, बिना इशारा दिए, मन के संकल्प से सब सेवा करने लग जाते हैं। ऐसे हमारे मन में प्रभु प्यार, कल्याण की भावना है, हम भगवान के मददगार हैं, भगवान हमारा मददगार है। तो अभी ये बाबा के जो शब्द स्नेह शक्ति से अपने आप को भरना है, और बाबा मेरा कंपेनियन है, बाबा मेरी कंपनी है, और बाबा मेरा कैनपी है। कंपेनियन, कंपनी और कैनपी, इसको सामने रखते हुए हम दूसरी आत्माओं को भी ये छतरी खोल के बैठे चलते रहे, परंतु रिश्ता मनुष्य आत्माओं के साथ नहीं, आत्माओं के साथ फरिश्ता बन करके सेवा करनी है। तो हमारी स्टेज, बाबा ने एक बारी दीदी जी को कहा था, कि एडवांस पार्टी का रोल अपना है, पर एडवांस स्टेज वाली आत्माएँ जो अव्यक्त कर्मातीत स्टेज पर पहुँचने वाली आत्माएँ, वो उनको बाबा यूज़ करना चाहता है ताकि वो दूर बैठे, जैसे टेलीग्राम, जैसे रिमोट कंट्रोल से कार्य होता है, तो हम आत्माओं को बाबा यूज़ कर सके, जिसमें हमारे को ये मैपन भी ना रहे मैं सेवा की है, हमको पता भी ना रहे कि बाबा ने हमारे से सेवा ली है। जब हम इस बात से भी न्यारे हो जाएं तो तब यही पुरुषार्थ है। तो हमारे व्यवहार में भी स्नेह रहे, संकल्प में भी स्नेह रहे, विचार, व्यवहार और संस्कार तीनों एक होकर के इस प्रकार की सेवा जब हम करेंगे तो बंधन नहीं बंधेगा। हम भी कर्मातीत दूसरी आत्माओं को भी कर्म बंधन मुक्त करके वापस बाबा के साथ बाराती बन के नहीं जाए, साथी बन के जाए, सजनी बन के जाए। ऐसा सब आत्माओं का संबंध परमात्मा से जुट जावे, यही हमारा प्यार, सच्चा प्यार है। जितना प्यार हमको मिला है इतना प्यार दूसरों को मिले। इसमें मुझे लास्ट पार्ट एक ही मिनट में दादी जान की बहुत याद आती है और बहुत अच्छा लगता है। आपने देखा होगा कि दादी जानकी जब भी अव्यक्त बाबा से मिली तो मिलती है ना, तो बुलाती है सबको, वो उनका दिल ऐसा उछलता था कि मैं यहाँ मिल रही हूँ और ये जो सारी सभा बैठी है ना, ये भी यहाँ आकर के हृदय में समा जावे। तो ये है जब हमारे अंदर इस प्रकार की भावना होगी, सबको वही प्यार मिले जो हमको मिला है। ये भी ना सोचे कैपेसिटी हर एक की अपनी अपनी है। हमको हम हम सागर में सबको डुबो देवें, फिर जितना जिसको तैरना है भले तैरे, पर हम उनको सागर में डुबो देवें या उस क्षमा पर फिदा कर देवें। जैसे हम हुए हैं वैसे वो भी, जितना हमको मिला है हमारे से भी ज़्यादा उनको मिले, क्योंकि बाबा घर ले चलने के लिए आया है। अब ये सेवा है, फरिश्तों वाली सेवा है। ओम शांति।
जी दीदी, जैसे आपने बोला कि जो स्नेह और जो प्यार हमने अभी पाया है, अब हमें वही आगे देते जाना है। और जैसे आपने बोला क्षमा पे फिदा होने वाले, ऐसे ही हमें सबको स्नेह के साथ लेके चलना है। हमारी दादी जानकी ने जैसे किया, सबको साथ लेके चलती थी हर वक्त, जैसे आपने कहा वो लम्हा, तो ऐसे ही हम सबको भी एक दूसरे को स्नेह के साथ ही लेके चलना है। तो बहुत बहुत आपका धन्यवाद कि आपने हमें इस प्रेम के विरासत Legacy of Love में अपना स्नेह भरे अनुभव सुनाए। और यकीन मानिए ऐसे लग रहा था कि हम भी वो ईश्वरीय स्नेह जो आपने पाया है वो दादियों से पाया है, हम भी आज भी उसका महसूस कर सकते हैं, जैसे हम उधर ही थे आपकी उन लम्हों में। और अब मैं जाने से पहले हम सभी ब्राह्मणों को यही बोलना चाहता हूँ कि ये लेगेसी ऑफ लव और भी बढ़ता रहेगा आगे के दिनों में। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप सब एक साथ स्नेह मिल के रोज़ शाम छः बजे इसका देखें और जिन जिन ब्राह्मणों को नहीं मालूम है उनको भी ये इसके बारे में बताएँ, क्योंकि ऐसा खूबसूरत प्रोजेक्ट जो हमें अपने पूर्वजों, हमारे सीनियर्स, हमारी दादियों और दादों, दादाओं की कहानियाँ सुना के अपने स्नेह से प्यार भरे करीब लेके आ रहा है, ऐसा बहुत ही कम होता है। और हम सब की तरफ से हम उम्मीद करते हैं और हमें यकीन है कि आप हम सबको ज़रूर हम वापस मिलेंगे, लेकिन फ़िलहाल हम इस प्रोजेक्ट के माध्यम से एक दूसरे के साथ जुड़े रहेंगे। सभी को ओम शांति। Thank you.